बहुत ही कम इंग्रीडियन्स जो हर किचन में एविलिबल होंगे ऐसे इंग्रीडियन्स यूज करके आज हम एक स्नैक बना रहे हैं और इसे हम बहुत ही कम ऑईल यूज करके बनाने वाले हैं तो चलिए देखते हैं इस स्नैक को हम कैसे बनाते हैं इसी के साथ मैंने एक चोथाई कप ली है सूजी बारिक वाली सूजी ली है मैंने यहां पर मैंने एक चोथाई कप दही का लिए है हंकर जिसे मैंने एक कपड़े में टांग के उसका सारा पानी मैंने निकाल दिया था हमें यहाँ पर गाड़ा दही ही चाहिए एक चुथाई कप मैंने ब्रेड क्रम्स लिये है दो बड़े चमच मैंने यहाँ पर कॉनफलार का लिया है यहां पर एक चमच मैंने लिये हैं काले तिल यह मैंने एक बड़ा चमच लिया हुआ है अधरक और हरी मिर्च का पेस्ट यह हैं रेड चिली फ्लेक्स एक चमच नमक यहां मैंने एक चमच लिया है आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक का यूज कर सकते हो और यहां पर मैंने मसाला ये मैजिक लिया है इसका एक पैकेट हम इसमें यूज करने वाले है तो चलिए रसीबी बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम एक बॉल में डाल लेंगे आलू आलू को फ्रेंट्स ग्रेट करना जरूरी है क्योंकि हम ग्रेट कर लेते हैं इसमें गुटलिया नहीं रहती है तो इसी में हम डाल देंगे सूजी सूजी के साथ हम इसमें डाल देंगे हंग कर्ड और इसी में हम डाल रहे हैं ब्रेट क्रम्स साथी हमें हम इसमें कॉन फ्लॉर भी एड़ कर रहे हैं अब इसमें मैं डाल देती हूँ हरी मिर्च और अध्रक का पेस्ट साथी में हम ये चिली फ्लेक्स भी डाल देते हैं और नमक हम अपने स्वाद के अनुसार इसमें डालेंगे मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ मसाला ए मैजिक ये मैं इसमें डालूँगी आपके पास अगर ये नहीं है तो आप और भी दूसरा कोई मसाला यूज कर सकते हो इसमें तो इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं आपने देखा हमने इसमें रेड चिली का यूज नहीं किया है कि पि हमें इसका कलर जो है ज्यादा रेड नहीं चाहिए तो ये सारी चीजों को मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ तो यहां मैंने इसे अच्छे से गुन लिया है फ्रेंट्स इसमें जो दही हमने लेना है वो ठिक वला ही लेना है और अगर आपका जो ये डो है ज्यादा लूस पड़ जाए तो आप इसमें थोड़ा सा ब्रेड क्रॉम्स या फिर थोड़ी सी सूजी एड़ कर सकते हो तो इसी तरह से हमने इसका डो बना लेना है तो फ्रेंट्स इस तरह से मैंने आटे में से डो ले लिया है उसे मैंने round बना लिया है और अब पानी थोड़ा सा हाथों पे मैं पाली लगा के इसका मैं एक round shape बना लूँगी इस तरह से मैं इसे roll कर लूँगी बूड के उपर थोड़ा सा roll करने के बाद हम इसे हाथों में लेके इसे नीचे से थोड़ा सा ऐसे point shape दे देंगे तो इस तरह के मैं अपने जो दही के crackers है बना रही हूँ तो मैं बाकी की सारे बना के फिर आपको दिखा दिखा दिगा तो यहाँ friends मैंने कुछ जो दही के crackers है उन्हें shape दे दिया है तो हम इने अब फ्राय करेंगे तो फ्राय करने से पहले हमने जो यह काले तिल लिये हैं यह हम इनके उपर थोड़ा थोड़ा लगा लेते हैं यह लगाने से थोड़ा सा यह हमारा जो snack है और थोड़ा attractive दिखे तो अब इन्हें हम fry करते हैं तो oil हमारा गरम हो चुका है और friends आपने देखा मैंने इसमें बहुत कम oil डाला है तो अब गरम हो चुका है तेल तो gas को मैं low flame पे कर देती हूं और एक एक करके मैं हमारे snack को इसमें डाल देती हूं fry करने के लिए और इसे हम slow gas पे पकाएंगे क्योंकि ये अंदर से भी पकना चाहिए एक बार ये थोड़ा अंदर से पक गया उसके बाद हम जो gas की flame है उसको हाई कर देंगे इसका कलर बनाने के लिए तो इस तरह से मैंने सारे डाल दिये हैं और इसे हम इसी तरह से सिकने देंगे हम इसे हिलाएंगे नहीं बिल्कुल भी जब तक ये थोड़ा सा नीचे से क्रिस्पी नो हो जाए तो फ्रेंट्स ये नीचे से अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं तो अब इन्हें हम टर्न कर लेते हैं ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और दूसरी तरफ से भी अच्छे क्रिस्पी हो जाए उसके बाद हम इसकी फ्लेम को लेंगे आहिंगे। तो मैंने सभी हमारे जो स्नाक्स हैं, उन्हें टर्म कर लिया। और दूसरी तरफ से भी अच्छे वुर्य होने ते रही हूं। ऑफिर इन्हें हम प्लेक मेरी निकाल देंगे। तो यहां हमारे दई के क्रैकर्स बिलकुल अच्छे से फ्राइ हो चुके हैं तो इन्हें आप निकाल लेते हैं प्लेट में और बाकी के भी सारे जो हैं मैं इसी तरह से फ्राइ कर लेती हूं तो मैंने इसारे प्लेट में निकाल लिए है तो फ्रेंट्स यहां हमारे दई के क्रैकर्स जो है बिल्कुल रेडी है आप देख सकते हो मैंने इसकी प्लेटिंग कर दी है और मैंने इने एक केरेट का लुक दिया है तो आप देख सकते हो यहां पर मैंने यह शिमला मिर्श को क बताना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही और नए रसिपिस के लिए